वक्फर संशोधन बिल पर आतंकी जाकिर नाइक ने भड़काओ बयान वाला एक वीडियो जारी किया है आतंकी जाकिर नाइक ने वीडियो जारी कर मुसल्मानों को भड़काने की कोशिश की उसने कहा कि मौजुदा सरकार पहले की तरह ताकतवर नहीं है विपक्ष भी इस बार मजबूत है लेहाजा मुसल्मानों को अपने हग की लड़ाई लड़नी चाहिए और इस बिल को खारिच करना चाहिए नाइक ने कहा कि ये सरकार मुसल्मानों को संपती उनकी संपती को हडपना चाहती है उन्होंने कहा कि वाक्वा की संपती पर सिर्फ मुसलमारों का हक है, गैर मुसलिमों को इसके इस्तिमाल की इजाज़त नहीं है अब दो के वाक्वा ौःपनी पर सिर्फ मुसल्बबाबिजिया लिए ठॉएवनियों कि इने इसे। का फ्लम भाखती थे、 सिर्फ मेशित उनके कहा हुआओ मैं आब। आज इन होथनयों प्लमा पूआए मुसलिमों को इन भाखतारे स्सार। तो वक्वसन शोधन बिल पर सियासत तेज हो गई है AIMIM चीफ असदुदीन ओवैसी ने वक्वसन शोधन बिल 2024 को मुस्लिमों के मौलिक अधिकारों का हननन बताते हुए कड़ा विरूज जताया वैसी ने कहा ये समविधान का उलंगन करता है और इसके तहट मोधी सरकार वक्वसन पत्यों को मुस्लिमों से छिनने की साजिश रच रही है कि अगर ये खुदाना खास्ता ये बिल अगर खानून बनेगा तो कोही भी वफ की प्रापर्टी मुसल्मानों के पास नहीं रहने वाली सब हुकूमत के खबजे में चला जाएगा बिल में यहां तक लिखा गया है कि अगर वो खानून बनेगा तो उसके रूल्स भी नरेंदर मोडी दिल्ली में बैटके बनाएंगे उस बिल में यह भी लिखा गया कि अगर वाहबोट किसे के खिलाफ एक्शन लेना है तो नरेंदर मोडी से पूछना पड़ेगा